तो जी बस अब वही जो आपको बताया था ट्री लाइन से निकल रहे हैं ट्रेल को एंजॉय कर रहे हैं बाकी ये कुनाल जी अब पानी भरने लगे हुए हैं इसको पीने का मज़े लगा टेस्टी लगा नहीं गुनाल पस अब ऐसी ट्री लाइं रहेगी सिंबर थाज जहां हमने हमेशा केंप लगा याज नहीं लगाएंगे आज हम दैराताज जा रहे हैं महाँ पर स्टॉप जरूर लेगे कॉफी कुफी पीएंगे सुना वहाँ पर को स्टॉल लगी हुई है लगी हुए है लड़ इजिट आपको ट्री लाइन दिखाता जाता पर कुनाल जी पानी भर रहे हैं मैं भी भरूगा मेरी भी कुनाली भरेगा इंफेक्ट सिंबर थाज पर ब्रेक लेंगे और बाते गरते चलते हैं अब ही तो हम सिंबर थाज नहीं पहुंचे हैं जी वही ट्री लाइन में चल रहे हैं और यह हलका हलका स्नोफलेक्स स्नोफलेक्स आप उश्याद दिख रहे हूं हलके स्नोफलेक्स स्यूरू हो गया है कि अधियार थाज दियार थाज तो फिर उससे भी उपर है लीथम की दो बात छोड़ दो चंदर नहां की पता नहीं यार इस साल मौसम है कैसा एक ही बड़ होता सबके पास वेस्टन दिसर्बंस है भी वही बट काम खराब हो जाता है जी एनिहाओ करेंगे जरूर करेंगे यह देखिए बहुत टाइनी है यह अभी आपको देखें होंगे हां बाकी उनाल कहने की बाते हैं 70 परसंट यहां से सैंडी है शिद्धा सुद्धा मलव बहु नहीं नहीं नो अब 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 आपने अल्टिटूड गेन करना तो वह संड से होगा डिसंड से तो अब जहां पर है और पत्चीसों से आए है तो हमने फिर साथ सो मीटर साथ सो मीटर किलो मीटर से सिर्फ तीन सो मीटर कम यह से ही रास्ता जी मैक्सिमम बाकी वह विलिज वाला अपने शुरू में देखी लिया होगा एक्साइटेड़ है यार मना बुरान पास को क्रॉस करें बुरान बाबा अगर दर्शन करें यह सबसे अची चीज है तो यह सो वी आर हैड़िंग टूवर्ड़्ज के सकते हमारा फर्स्ट जैनून स्टॉप सिमबर था पहले मैं जब भी शिमबर था जाता था बहुत हो जाता था गौस वह हमारी फर्स्ट केम साइट होती थी बट क्योंकि इस बार पास करना तो रास्ता हमें जादा कवर करना पड़ता है तो आज हम द्यारा जा रहें सिधा नॉमली हम सिंबर था चीज करते हैं अपने टाइम कितना हुआ है कितना वे चले ते हम पौने 11 तो पौने 11 वह मुझी क्वार्टर टू इलावन चले थे और ड़ाइ गंटे लगे यहां तक पहुचने के लिए तो आप सोचके देखिए फर्स केंपसाइट श्मबर था चो डाइ गंटे की आपकी पर बास फिर मज़े कीजिए मौज़े मारी है बहुत प्यारी कैम्प साइट है बहुत लश ग्रीन होती है रस्ते में थोड़ी स्नो भी दिखी है तो पहले भी गिरी होगी उसके वैसे घास ब्राउन हो गया जो मार देता ना घास को कुल कैम्प साइट के नजदीग पहुंचते हुए केस उद्धर ही रखना है फोन दा सिंब थास वाले पास से तो जी वी आर अप्रोचिंग आर मनों माई फेवरेट केम्प साइट सिंबर्थाच बहुत यारी केम्प साइट है टेंपरेचर अच्छा है जगा अवसमतल है बिल्कुल प्लेन है तो वंदा एंजुआ करता है आई आपको अपनी सिंबर्थाच केम्प साइट दिखाता आज केम्प नहीं लगाना मैंने पिछे आपको बताया भी था आज अमने द्यारा जाना है विच इस दी बेस्ट केम्प साइट एकॉर्डिंग टू मी यह देखे सामने कितने पोर्टर्स है सौरी मूल जा जी डंकी जा गलती से निकल गया क्वड़े पोर्टर्स हाँ क्या इस जार्स जार्स आल अाया? आल तो जी यह है हमारी पिछली लास्ट टू टाइम्स की कैंप से इट सेंबर थाच वह जहां आगे कुनाल जा रहा वहां टैंट पीच हो जाते हैं अभी यहां तो ही तो सामने आपको दिख रहा है जो पड़ीजी यहां मैंगी पॉइंट बोलते हैं जो पहले तो नहीं होती थी अब अभी मौसम अच्छा वाज लास्ट टाइम जब भी आपे आए हैं बौसम बाज वरी बैड एक बार पारिश बहुत जादा थी और एक बार बरफ से लदा हुआ था गूल अच्छी साइट अच्छी साइट आई है तो वेलकम टू सिंबर लुक अच्छी मांटेंज इसके ड्रोन शॉट्स भी है मेरे पास लास्ट वीडियो में आप सुरी लास्ट टाइम जब फस्स टाइम आये थे जा चंदरनाहं करने बहुत अच्छे ड्रोन शॉट्स दिये थे और कुनाल जी यह तो दारू पॉइंट पे बैठ गया अब है अब यहां को खाना कुछ कुछ खाते हैं ब्रेक लेते हैं फिर देन वी विल मुव टू देरा थाच वह सामने जाता है यह द्यारा थाच का रास्ता लास्ट टाइम जब गए थे बे इंतेहां बरपती और कैम्पिंग बरपके ऊपर की थी क्या कर रहा है हम वो चीज़ करने हैं जो सारी दुनिया तरसती है स्पेशल जाती है पहाड़ों में वादियों में करने के लिए अद्रक वाली चाय साथ में मैगी मैगी यह खाएगा मै कामी खाता हूँ आदो खाऊंगा एंड ऐसा ट्रेडिशनल सा हट यह देखिए और लकडी की आग और उसकी कुछ ने लकडी का चूला और परफेक्ट वैदर ना ज्यादा ठंड ना गर्मी तो हाई निस वाली और मोर ओवर सबसे बड़ी चीज़ स्नो फॉल दिखाऊ सर स्नो फॉल दिखाऊ सर स्नो फॉल दिख रही हो तो आप नो शुरू हो गई यह ज चाय का क्या रेट है और मैगी का चास तो देखो जी यहां पर समान लाने में लगती है बहुत मेहनत तो और यह लोग अगर हम यहां ट्रेक करने आते हैं मैं हमेशा बोलता हूँ लोकल लोगों का धला होना चाहिए यह नहीं सरफ ट्रेक किया और निकल गए तो जब भी यहां पर सकते हैं क्या सकून दे रही है यह चाय का कलर भी देख लिए अच्छा है गुट्टी और रीजनेबल है यहां पर आके रीजनेबल है तो यू मस्ट एब और सपोर्ट वो कहते है ना वोकल फो लोकल तो दो एट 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 अट इस बेस्ट अधर बर्फ ना पड़ जलूरी है अधर्वाइस ग्रुप का फायदा कोई नहीं अगर अकेली आगे भागना भाग के होगा भी कुछ नहीं अच्छे जगा बैठने के लिए वहां जागे केंप में खुछना पड़ेगा मिलते आंगे चाओ तो जी इस टाइम टो विड़ाद्यू तो वन अप दी गुड़ केंपसाइड सिंबर थाच और भागने एक प्लेट मेंगे ली थी दो गप जाए आपको बताई दिया था और साब अब निकल रहे हैं मैं निवड सा स्नोस्रॉम आया था यह थोड़ी सी पोटेज देखिए इसा आया था यह आपको पता लगी रहोगा गलफ आ गया है थंडे हो गले में यह डल गया अभी वहां जाके और भी कुछ दल गया है अभी तो बहुँ कुछ दलेगा हम बस आगे निकल रहे हैं विकाज हम फंटालीस मिनट पहले पहुँच गये थे इस साइट पर बाकी ट्रैकर से तो अब हम बॉड़ी थंडी हो चुकी है तो उनको हमने का आप थोड़ा ब्रेक लो हम दिरे-दिर आगे चलते हैं जाद देर बैठना हम जाद देर ही बैठे रहे हैं कुछ कुनाल ने टाइम लेने थे अगर वो ना लिए फिर तो फाइदे कुछ नहीं पर आपको क्या दिखाएंगे बस अब ये ट्री लाइन आजी इसके बीच में से जाएंगे जिस तरफ कुनाल जा रहा है तो अच्छा राजी है है हमारा ब्रेक कुनाल की फेवरिट ब्रेक बैसिकली बैठने के लिए अच्छी जगा मिल जाती है आप पीठ लगा के राम से मैगी खाहो चाह पियो बाते करो यही ट्रैकिंग का में फन है के अधरवाइज मेर चलते रो हमें हरी करते रो रश करते रो उसका कोई फायदा नहीं आप नेचर को तो इंजुआई नहीं कर पाते है हुआ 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 है हुआ हुआ है कितनी शांती है यहां पर एक बोड़ा रीजन है मैं अपनी वीडियो में म्यूजिक थोड़ा कम रखता हूं ताकि आप इस जंगल को फील कर पाएं हुआ है यहां के इंसेक्स की साउंद हवा की साउंद जस्ट वाओ यार जिस मेडिटेशन के लिए लोग लग खर्चते है यहां फ्री में उत्ती है फ्री में को इसालें साउंदी मार में तना है रा हसे एक्सपारिशन बड़े सूधिंग सी हवाय, ठंड हो गई है, सम्टैंज बबनी, क्या ग्लेच है, बैटरी लो दिखा के कैमरा आफ हो जाता है, तो इसलिए ग्लेची जा रहे हैं, बड़ बैटरी होती है, बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है, ट्रेल देखिए आप अच्छाब वो अजय को अधिन दो दो लागराख कुछ वेनी? दो लागराख ड्री लाइन तीना? कोई कोंट्रास दिखाता हूँ यह सुर्य देवता चमकते हुए यह दूप है इधर दूप है जी सामने देखिए कंप्लीट वाइट आउट है मैं दिख लेके चलता हूँ द्यारा थाच भी दिखेगा वहाँ से कंप्लीट वाइट आउट है यह है फुद्रत के करिच में वाइट दिखाता हूँ जिन मेरे विवयور्स नहीं पता वाइट वाइट किसे बोला जाता है वह दिखाता हो जब बिल्कुल फॉग हो जाए बादल ही बादल होजाए तोटली दूप है चलिए आपको बाइट दिखाता हूं आगए तोजी मारी फर्स्ट गेंपसाइट की पहली जलक वह सामने टेंट लगे दिखाता हूं आपका पीछे वह देखिया डैडीज देरा थाच और यह पीछे देखिये कुछ पहार दिखी नहीं कोई पहाड यह पहाड बहुत उच्छे हैं जैसे यह है इधर दिख रहा है इधर वाइटा उट है नेचर का वास ही है सुझाल है जी अच्छो बहुत प्यारी केंपसाइटा देखे कितना मैसिव है बाकी तो पास जाके दिखाऊंगा आपको अब यह समने सीधी ट्रेल पर च यह पर चलके गहते हैं इस बड़ी ट्रेल नहीं थी लाग परफ सी ना बरफ के कारें ट्रेल बंद ख़तम थी इन साथ पहले ही बाफ ट्रेंबर ट्रेंटी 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 है अवा फिर यह खुला एरिया है यह तो हवा हुनी राज को ठंड बहुत लगेगी अधरक यह आज सम्ट के लेगा लसन कर दो सूंज समें मों कि पॉल Será क कर दोस्ट मैं पत्रेंट जिए ट्रेंटी थाच जो आज की हमारी केंप साइट है कि दोवंबर दिसम्बर में जब हम आए थे यह तो यह सारा फुरफ से धका हुआ था तो आल वाइट बस यह उपर पंकर जा तड़ेगा आप इसके उपर कैंप लगे में आपको दिखाए पंकर ने डैट वस द्यारा थाच पस जाते है है पहले लंच करेंगे फड़ा वार्म कपड़े डालने वार्म लोड और इनर नहीं डाला था ठंडिया काफी है अब बहुत चल रही है बस जाके वैदर को मौसम को नेचर को इस यूनीकनेस को इंजॉय करते हैं ओके सी यू फेर लंबा गया दूँ जी हम अपनी फर्स केंप साइट पहुंच चुके हैं द्यारा था आज आपको देखकर ही पता लग रहा होगा क्या ब्यूटिफुल केंप साइट है लोग से लांग वैली जाते हैं जो इसके आगे कहीं स्टैंड नहीं करती बट मज़ा आगया जी यह देखें अबसलूट ली जाला मेहनत करनी पड़ती है अब किसी नेकर नोट किया हो तो हम शौट्स अलग से कर रहे हैं रीज अलग से कर रहे हैं और व्लॉक्स अलग से कर नहीं है डिटेल्ट बोलने में मेरी 50 परसेंट एनर्जी जाती है और व्लॉक मेरे बैग में रहता है तो कम से कम चार पांच किलो से उपर वजन में अपने शोल्डर से लेकर चलता हूं तांकि अपने व्यूवर्स को सब कुछ दिखा सकूँ पंजाबी जी कहनते हैं फाहा नहीं बढ़ना विट मीन्स स्पॉयल नहीं करना यह जो कहते हैं नेचर को जो आखों को प्लैजर देती है यह मेरे विव्यूर्स को प्लैजर मिलना चाहिए दे थारोली डिजर वेट अब अब यूट्यूब पर डलती नहीं तो इस्टाग्राम पर जाए बहुत अच्छे पेक्स हैं वहाँ पर बस अब किचन डाइनिंग टेंट येलो वाला बाकी थ्र स्लीपिंग टेंट साजी बस वहाँ जाता हूं रेस्ट करता हूं फिर आपसे बाते करता हूं चाहो अगर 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 तो जी यह ब्लू वाले हमारे स्लीपिंग टेंट्स है रेड वाली किचन है और येलो वाला जी हमारा डाइनिंग है अब आपको थोड़ा अंदर से पहले किचन दिखा दूँ यहां कुछ नहीं पता यहां कुछ नहीं पता का बंदेरा हो जाए वाइट ओट हो जाए और हमारे अपने आपको कुक से भी मिलाते हैं और गाइड से बाब में मिलाऊंगा यह है जी हमारी किचन यह किचन आप जानी पहचानी लग रही होगी हर जगा ऐसी किचनी सेट अप होती है यह डाइनिंग है कुक साब कहां पे हैं तो यह विरेंदर भाई जी है हमारे कुक कुक साब आज क्या पनाया है आजर जावल और डालमलका लंच में पपड़ ठीक है जी थैंक्यू विरेंदर जी बाते करते रहेंगे आपसे बस जी अभी लंच करेंगे दिखाता हूं जब सारे दे दिजे अक्चलि फिर बीच में कट गया था मैं अभी देखता हूं अभी कैम पहुंचे है थोड़े का सेट अप करूं लंच करेंगे लंच दिखाऊंगा यह आपको क्या खा रहे हैं और यह कुनाल जी पैट हमारा टैंट है कुनाल दिखा दें यह इस बर स्पेस थोड़ी बैट रहा है जी इनको कहते हैं तो यह तीन के लिए होती है फॉट फॉर्चुनेटली मैं कुनाल दिनी है आज हराम से सुझे बस अब लंच में मिलता हूं आपको बाई तो जी लंच आ गया हमारा और लंच में आज दाल चावल कुनाल थोड़ा खोल के दिखा देंगे यह यलो दाल है तड़का लग रहा लगा हुआ है और इसको कहते है तो बस यह दाल चावल का लंच है जी साथ में पापड़ा खाते हैं फिर आपसे बाते करते हैं और अच्छे अच्छे टाइम लेप्स लेंगे अगर हवा रुगी तो डून शोट चोट तो जी यह मच्छर नहीं है जो अभी आपको बाइट बैट दिख रहे होंगे स्नूव फॉल शुरू हो गई है और द्यारा था अच पर उपर क्या बताएं इसलिए विले मैं और कुनाल टैंट के अंदर थे अभी वो टैंट के अंदर ही है को ठंट बहुत जादा है अभी मैं लेरिंग करनी पड़ेगी और मैंने सोचा इससे पहले अंदरा हो आज कब लॉग भी अंड करना है तो देख लीजिए जी कितनी जावा मेहनत करनी पड़ती है तभी बार बार बोलते हैं आप प्यार दीजिए और प्लीज सब्सक्राइब किजिए आगे शेर भी क चुके हैं सर्दियों का मौसम है और आज 24 अक्टूबर है तो अक्टूबर एंडी चल रहा है दिन छोटे हो जाते हैं बस अभी का यह है अब कल सुबह देखते हैं क्या मंजर रहता अभी तो सेकंड डे है ट्रैक का फस्स डे है बट हमारे स्क्रिप का सेकंड डे है अभी तो बहुत दिन पड़े हैं तो अगर आज का आपको यह खतना द्यारा था आज सिंबर था जांगली इक सारा जो भी मैंने आपको दिखाया मेरा यह सफर मेरे साथ जोब करते हैं आपको अच्छा लगाओ तो जरूर शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट भी अगर आपको पसंद आती है हमारा यह हार्ड वर्क यह वीडियो तो कल मिलते हैं जी टिल दैन डू वाट यू लव और लव वाट यू टेक क्यार गुड़ नाइट वेरी गुड़ नाइट